नमस्कार किसान भाइयों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Agri junction पर। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि धान की नर्सरी को जल्दी कैसे तैयार करें, क्योंकि आजकल यह देखा गया है कि धान की नर्सरी में कुछ चार पांच रोग कुछ ज़्यादा ही पकड़ लेते हैं। जैसे कि आप धान की नर्सरी को डाल देते हैं, उसके छः सात दिन बाद उसमें पीलापन, सूखापन या फिर ऊपर से सफ़ेद होने लगती है। उसके बाद पौधे सूख जाते हैं। इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव पौधे पर पड़ता है, पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। लेकिन उस समय हमारे दिमाग में कुछ बातें घूमती रहती हैं। हम मिट्टी को दोष देने लगते हैं। हम सोचते हैं कि हमारे खेत की मिट्टी खराब हो चुकी है और जो फसल है वो बर्बाद हो गई है, अब हमको दोबारा करना पड़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं है। हाँ, ये सही है कि वो खराब हो गई है, लेकिन यह भी सही है कि वो सही हो जाएगी यदि आप उसका सही ट्रीटमेंट करते हैं तो। सही दवा खाद डालेंगे तो आपकी नर्सरी 101% सही हो जाएगी, सही दवा से तंदुरुस्त हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी। सही दवा खाद डालेंगे तो आपकी नर्सरी 101% सही हो जाएगी। सही दवा से नर्सरी अच्छे से ग्रोथ करेगी, मोटी एकदम तंदुरुस्त हो जाएगी। लेकिन इसके लिए आपको कुछ बातों को ध्यान देना होगा, जैसे कि नर्सरी को पानी देना है तो पानी हमेशा शाम के समय देना है और ज़्यादा पानी भर के नहीं देना है, जिससे कि सुबह खेत से निकालना पड़े। इसके साथ ही यदि आपकी धान की नर्सरी पीली पड़ रही है और आप उसमें यूरिया डाल रहे हैं और गर्मी ज़्यादा हो रही है तो दूसरी यूरिया रोक दें, यूरिया ना डालें, क्योंकि यूरिया के साथ धूप ज़्यादा पड़ने से भी नर्सरी पीली पड़ने लगती है और धीरे-धीरे फिर नर्सरी सूख जाएगी, इसलिए इसका विशेष ध्यान रखें। अब किसान भाइयों, आप लोग चाहते हैं कि आपकी नर्सरी से जल्दी पीलापन हटे और नर्सरी जल्दी से ग्रोथ करे, तो इसके लिए आपको दवाई लेना है। किसान भाइयों, यदि आपने एक एकड़ जमीन के लिए धान की नर्सरी लगाई है तो उसके लिए आपको लेना है 500 ग्राम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जिंक। कोई भी अच्छी कंपनी का आपको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ले लेना है और इसके साथ ही आपको अलग से लेना है सल्फर डब्ल्यू डी जी अस्सी प्रतिशत, इसको आपको लेना है 100 ग्राम। इसके साथ ही 150 ग्राम ह्यूमिक एसिड लेना है। किसान भाइयों, अगर आपने 2-3 दिन पहले यूरिया डाला है तो यूरिया अब न डालें। इन तीनों तत्वों को स्प्रे के माध्यम से अपनी नर्सरी में छिड़क दें। इसके स्प्रे से मात्र 36 घंटे के अंदर ही आपकी नर्सरी हरी भरी एकदम स्वस्थ हो जाएगी, तंदुरुस्त हो जाएगी और अच्छे से ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगी। तो देखिए ना किसान भाइयों, आप लोग फालतू में परेशान हो रहे थे कि आपको नर्सरी दोबारा करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। यह तत्व डालकर स्प्रे कर दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं, नर्सरी एकदम स्वस्थ हरी भरी हो जाएगी। तो मिलते हैं किसान भाइयों अपने दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।